Basic nature of nuclear forces. इस वीडियो में हम Nuclear Forces के बेसिक नेचर को समझेंगे। हमें पता है कि यूनिवर्स में कोई भी सिस्टम फोर्सेस के कारण जुड़ा हुआ है। क्लासिकल और एटॉमिक Physics में दो फोर्सेस की स्टडी की जाती है, ग्रेविटेशनल और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस। क्या यह फोर्स न्यूक्लियस में न्यूक्लियॉन्स को बांध सकते हैं? न्यूट्रॉन्स के पास कोई चार्ज नहीं होता, इस कारण से वे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स एक्सपीरियंस नहीं करते। न्यूट्रॉन्स न्यूट्रल होते हैं, इस कारण से वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स एक्सपीरियंस नहीं करते। प्रोटॉन्स के पास पॉजिटिव चार्ज होता है, इस कारण से उनके बीच strong Coulomb repulsion force act करेगा। यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज को रिपेल करेगा। ग्रेविटेशनल फोर्स बहुत वीक होता है, इसलिए न्यूक्लियस के केस में उसका इफेक्ट नेग्लिजिबल होता है। अब हमें तीसरे तरह के फोर्स के बारे में सोचना होगा जो न्यूक्लियस में न्यूक्लियॉन्स को बांधकर रख सके। इस फोर्स को न्यूक्लियर फोर्स कहा गया है। यह फोर्स न्यूक्लियस की साइज के डिस्टेंस तक बहुत स्ट्रांग होता है, यानी कि जितना न्यूक्लियर की साइज होती है, जितना न्यूक्लियस की साइज होती है, उस साइज तक न्यूक्लियर फोर्स, उस दूरी तक यह न्यूक्लियर फोर्स बहुत स्ट्रांग होता है। उसके बाद ही एकदम से वीक हो जाता है। इस कारण से इस फोर्स को प्रोटॉन और प्रोटॉन के बीच लगने वाले रिपल्शन फोर्स को ओवरकम करना होगा। मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स द्वारा सही तरीके से प्रेडिक्ट किया जा सकता है। इस कारण से हमें पता लगा कि किसी मॉलिक्यूल में न्यूक्लियाई की स्पेसिंग जो कि ten to the power minus ten metre होती है, केवल इसी स्पेसिंग तक न्यूक्लियर फोर्स एक्ट कर सकता है। इस कारण से कहा जा सकता है कि न्यूक्लियर फोर्स की रेंज बहुत कम होती है, वह डिस्टेंस के साथ यह फोर्स बहुत तेजी से घटता है। Physics में क्वांटम फील्ड थ्योरी से फोर्सेस को ड्राइव किया गया है। इस थ्योरी के अनुसार फील्ड पार्टिकल द्वारा फोर्सेस को ट्रांसमिट किया जाता है। न्यूक्लियर फोर्स भी क्वांटम फील्ड थ्योरी से ही ड्राइव किए गए हैं। न्यूक्लियर फोर्स में principal field particle pi meson होते हैं। पाई मेसॉन तीन तरह के होते हैं, पॉजिटिव, नेगेटिव और न्यूट्रल। 1935 में युकावा ने पाई मेसॉन फील्ड पार्टिकल को प्रपोज किया।
इलेक्ट्रॉन के मास के कंपैरिजन में पाई मेसॉन का मास 270 टाइम्स होता है। इस कारण से न्यूक्लियर फोर्स की रेंज बहुत कम होती है। जब पाई मेसॉन को एक न्यूक्लियस से दूसरे न्यूक्लियस में भेजा जाता है तो मेसॉन का creation law of conservation of energy को डेल ई अमाउंट से वायलेट करेगा। तो आइंस्टीन्स मास एनर्जी रिलेशन से हमको मिलेगा del E is equal to m pi c square, जहाँ एम पाई पाई मेसॉन का रेस्ट मास है और सी वेलोसिटी ऑफ लाइट है। यह energy conservation violation time del T से ज़्यादा नहीं होगा। तो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल से हमको मिलेगा del T is equal to h cross upon del E. इसी को हम लिख सकते हैं h cross upon m pi c square. Del E की जगह हमने रख दिया एम पाई सी स्क्वायर। माना कि पाई मेसॉन लाइट की वेलोसिटी सी से चलते हैं तो टाइम डेल टी में वह डिस्टेंस कवर करेगा r is equal to c del T. तो यही होगा h cross upon m pi c square. यह न्यूक्लियर फोर्स की रेंज है। इसे सॉल्व करने पर न्यूक्लियर फोर्स की रेंज मिलेगी 1.4 cross ten to the power minus fifteen metre या 1.4 fermi. Main properties of nuclear force. Nuclear force की मेन प्रॉपर्टीज क्या होती हैं? न्यूक्लियर फोर्स अट्रैक्टिव होता है, शॉर्ट रेंज है, स्पिन डिपेंडेंट है, चार्ज इंडिपेंडेंट है, ये सैचुरेटेड होते हैं और इनके पास हार्ड कोर होती है within a distance of about 0.5 fermi. इस वीडियो में हमने न्यूक्लियर फोर्स के Basic Nature को समझा। यदि आपके कोई डाउट है या क्लैरिफिकेशन है तो आप स्क्रीन पर दिख रहे वेबसाइट के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। Physics के दूसरे वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पर दिख रही वेबसाइट पर विजिट करें। Thank you, धन्यवाद।